हलो फ्रेंड्स आपका बहुत-बहुत स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल साहोस अप सलूशन्स पर और आप देखना सुरू कर चुके हैं हमारा एंगुलर 15 का फूल टूटोरियल सीरीज परदेट करते हैं कि पीचले वीडियो में यह देखा कि अलेkennt करते हैं मतल Cup और कॉन कोण सा फाइल और फोल्डर करेट होता है मतलब पूरा का पूरा project structure के बारे में समझेंगे क्योंकि जब तक आपको पूरे project के बारे में मजबी नहीं आएगा तब तक आपके एक अच्छा developer नहीं बन पाएंगे आपको पता होना चाहिए कि जो हमारे project में by default file और folder create होके आया है project के अंदर जाएंगे एक-एक file और folder का मतलब हम देखेंगे कि किसका connection कहां से है और कौन सा file का कितना importance है किसमें हम क्या change कर सकते हैं किस में नहीं कर सकते हैं किस folder में हमें क्या रखना चाहिए everything will be cover in this video तो चले start करते इस वीडियो टूटोरियल तो एंगुलर project structure के बारे में हम इस वीडियो टूटोरियल में समझेंगे देखिए सबसे पहले हम यह देखेंगे कि अंगुलर project जो हम create करते हैं तो कौन-कौन सा file और folder create होता है हम आपको directly VS code में लेकर चलेंगे जहां पर हमने project open करके दिखाया था पिछले वीडियो में वहां पर हमने देखा थे कि बहुत सरा file और folder create होके आया था उसको हमने बस आपको दिखाया नहीं था समझाया नहीं था कि कौन सा file का मतलब होता हूं सारे चीजों को हम डीटेल में आज देखने वाले हैं इस वीडियो में ठीक है तो चले डिरेक्ली हम open करके दिखाते हैं फिर उसके बाद मैं आप लोग को अगें स्क्रीन पर भी सारा theoretical पार्ट भी दिखाऊंगा सारा theory मैंने आप लिख रखा है किसका क्या मतलब होता है लेकिन इसको बेहतर यह है कि मैं आपको directly project में लिए चलूँ और project में समझाऊंगा कि इस file folder का क्या मतलब है तो यह है हमारा project my angular app जो हमने पिछले वीडियो में create किया था इस project के अंदर हम देखेंगे कि angular में जो भी project हम create करते हैं तो उसमें कौन-कौन सा folder और file create होता है किसका क्या role है और किसका क्या importance है तो सबसे पहले देखें जो पहला folder है .angular यह folder angular 13 से create होने लगा है इस version में भी create हुआ है यह कैसे के लिए create होता है जब भी आप कोई project create करते हैं तो उस टाइम यह folder नहीं रहेगा जैसे उस project को आप run कराते हैं ng serve करते हैं तो यह folder create हो जाता है तो पिछरे वीडियो में हमने इसको run कराया था तो यह folder create हो चुका है आप इसको delete भी कर सकते हैं करेंगे जैसे दुबारा इस project को run करेंगे यह folder create हो जाएगा उसके नीचे कि डॉट विजियो कोड़ करते हैं उसके लिए हैं ठीक है इन दोनों को delete भी कर सकते हैं कोई फरक नहीं पड़ेगा आपके development पर ठीक है अगला है जो में फोल्डर है node modules यह सारे project में आपको मिलेगा node module ठीक है आपको जब हम installation सिखा रहे थे तो हमने आप लोग को हम बताया था कि हम node.js भी install करते हैं और जैसे ही node.js install करते हैं तो वहां पर NPM अपने आप install हो जाता है जिसे हम बोलते है node package manager तो वही NPM जो है इस node module folder को create किया है जब आप project को create करते हैं तो आपकी इस project में बहुत सारे dependency बहुत सारे libraries अपने आप install होते हैं with the help of NPM NPM के help से अपने आप install हो जाते हैं और किसले install होते हैं जो आपके project को support करने पूर्जेट को develop करने में आपको support करते हैं उस सारे libraries जैसे ही आप expand करते हैं देखें बहुत सारे folder आपको मिलेंगे बहुत सारे folder folder के अंदर folder उसके अंदर folder बहुत सारे folder मिलेंगे मतलब कि बहुत सारे dependencies आपके project में by default install हो जाते हैं देखें इतने सारे dependencies यह कौन किया है NPM किया है ठीक है और इसका जो reference है package.json file और package.json file में अबलेबल है ठीक है कहने का मतलब यह है कि जितने भी dependency install होता है उसका जो folder है node module के अंदर अवलेबल है और उसका जो reference है package.json file और package.json file के अंदर देख सकते हैं ठीक है तो इन दोनों folder के बारे दोनों file के बारे में package.json file और package.json file के बारे में separate video दूँगा वहां पर आपनों को इन दोनों file के बारे में deeply समझाओंगा कि इन दोनों file का क्या role है किसके अंदर क्या होता है और किसके अंदर क्या नहीं होता है इन सब की बारे में बिल्कुली separate video इस video के बात तुरंत हम upload करेंगे उसको देखिएगा क्योंकि बहुत important यह file है तो आप बोल सकते हैं कि node module जो folder है container है जो contain करता है आपके project में install packages के folder को ठीक है और उनका reference package.json file और package.json file में available होता है ठीक है तो यह बहुत है भी folder होता है आप इसको delete भी कर सकते हैं delete करके और terminal में जाकर new terminal करके और यहां पर आप लिखेंगे npm install तो अपने आप फिर यह folder आपके इस project में create हो जाएगा और उसके अंदर जितने भी folder से सारे अपने आप आप आजाएंगे ठीक है तब आप लग रहा होगा कि आएंगे कहां से इनका जो reference है इन दोनों file के अंदर है package.json file और package.json file के अंदर तो वहां से यह pick कर लेगा वहां से जाकर इन दोनों file का जो reference हमाँ जपिक करेगा और उन सारे packages को install करेगा और उनका folder इस folder के अंदर बना देगा अगर आपको अपना project किसी friend को share करना है Google Drive पर रखना है pen drive देना है तो इसको आप delete करके दे सकते हैं और बोलेंगे कि उसको visual studio code में open करके terminal के अंदर जाकर npm install चला लेना तो इस सारा folder अपने आप इसके अंदर create हो जाएगा और सारे package अपने आप install हो जाएंगे इसके और इन दोनों फाइल के बारे में और फिर deeply हम अगले वीडियो में आपको समझाएंगे कि कैसे कैसे दोनों एक काम करते हैं इसका फाइल कंतर में क्या क्या है सब कुछ आप लोगों को हम दिखाने वाले हैं ठीक है अगला जो folder है src जिसे हम बोलते है source folder यही आपका project का main folder है इसको जैसे ही आप expand करते हैं तो आपको इसके अंदर एक app name folder मिलेगा जिसको हम बोलते है application का folder मतलब कि अपने इस application के अंदर इस project के अंदर जितने भी component module service जो डिरेक्टिव जो भी क्रेट करेंगे इस app folder के अंदर ही create करते हैं जैसा कि मैं पिछले वीडियो में बता रखा है मैंने कि जब भी कोई project create करते हैं तो अपने आप मॉडूल का file क्रेट हो के आता है ठीक है उसके簡單 आपने आप एक component करेट हो कि आता है जो कोई component के रिट होता है । घृकर है अगला चीजा आप project create कर रहे थे तो वहाँ पर पूछा था कि would you like to add angular routing तो वहाँ पर हमने y प्रेस किया था y जैसे ही प्रेस करते हैं तो app routing.module.ts file अपने आप create होएता है, यह routing का फाइल है, ठीक है, जब हम आपको routing का वीडियो देंगे, तो वहाँ पर आप देखिएगा creation के लिए उच्च किया जाता है, routing तो यह routing module वहाँ पर बहुत ही important role play करता है, अगर आप project create करते time जब पुछता है question, जो एंगर 7 से पुछने लगा है, तो वहाँ पर in प्रेस करके इंटर हिट करेंगे, तो यह फाइल क्रेट नहीं होगा, जब वाइक प्रेस करके इंटर हिट करते हैं, तो app.routing.model.ts फाइल create हो जाता है, और app.component.html फाइल में router outlet नेम का एक tag आड़ हो जाता है, तो यहाँ पर एक tag आड़ हो जाता है, router outlet, और बहुत सरे code लिखे हो आते हैं, जो मैं आप लोग को पिछले वीडियो में दिखाया था, ठीक है, यह है इसका काम, इस component का, ठीक है, अब इस component का जो local CSS लिखेना होगा, आप यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है, यह एक फाइल आता है टेस्टिंग के लिए इस component का, जो टेस्टिंग होता है, उसके लिए aspect.ts फाइल आता है, टेस्टिंग के लिए उज़ किया आता है, तो अगर आप इसको delete भी कर देंगे, तो आपके development में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, यह component का फाइल है, और यह आपका module का फाइल है, जो by default create हो क्या आता है, मैं आप लोग को अलड़ी बता रहा हूँ, इसके बारे में कि module के अंदर, जो ng module decorator है, तो इसमें declaration, imports, provider, bootstrap का क्या रोल होता है, जब मैं आप लोग को पिछले वीडियो में पता रहा था कि workflow क्या होता है, अग्लोर अप्लिकेशन का, तो वहाँ पर मैं आप लोग को इसका अरे में बताया है, ठीक है, एक बार फिर समझेए, कि जब भी आप कोई component create करते हैं, इस module के अंदर तो उस component का name इस declaration section के अंदर होना चाहिए, तभी वो component काम करेगा, जब कोई module create करेंगे, तो उस module का name import section के अंदर होना चाहिए, कोई service class, pipe यह सभी उज़ करेंगे, service class उज़ करेंगे तो यहाँ पर provider के अंदर होना चाहिए, और boot step आपके application को कोई hit करेगा, तो पहला component कौन hit load होगा, वो यहाँ पर उसका नहीं होना चाहिए, यहाँ पर हमने इसका दे रखा है, इसके बारे उन details हमने आप लोगों का एक video दे रखा है, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं, ठीक है, जब यह component load होता है, तो मैं आपको यह बता रखा है, मैंने कि template वारल में जो component का file का पात दिया हुआ है, वह ही जाकर load होता है, ठीक है, जब मैं component का वीडियो दूँगा, आगे आने वाले वीडियो में, तो वहाँ पर आपको एक एक चीज़ को template वारल, template style मत बहुत सरे metadata के बारे में बिल्कुल ही practical करके दिखाऊंगा, अभी हम लोग बिल्कुल ही basic चीज़े देख रहे है, theoretical ठीक है, सब के बारे में run कराकर, इस में change कर, इस file में change करके, अब इसके instead of अगर हमें क्यों यहीं पर HTML लिखना हो, तो template कैसे लिख करेंगे, इस style.css, component.css फाइल में कुछ लिखना हो, तो कैसे लिखेंगे, अगर इसके बदले हमें यहीं पर inline css लिखना हो, अप्लिकेबल हो जाएगा, apply हो जाएगा, अगर उसका अपना कोई local css नो हो, तो यह style css, global css होता है, यह आपको समझ में आ गया, उसके बाद app folder के अंदर यह होता है, उसके बाद जो नीचे folder या app folder का, वो है assets, ठीक है, assets folder जो होता है, third party, जितने भी icons हो गये, images हो गये, व यह से होता है, कि बहुत सरे developer, जब किसी दूसरे technology में काम करते हैं, तो अपने मन से कोई भी folder बनाया, उन्होंने और उसमें images रखती है, कोई आया, my images name से folder बनाया, उसमें रखती है, कोई फोटो इनेम से image folder बनाया, उसमें image रखती है, उसका reference देते हैं, तो वहाँ पर अपने नेम से folder बना लेजिए, लेकिन वो folder इस assets folder के अंदर ही होना चाहिए, ताकि idea लगे कि यह third party images और icon यहीं से आ रहे हैं, तो यह जितने भी third party आपको icon images रखने होंगे, asset folder के अंदर ही रखेंगे, आगे जब मैं वीडियो दूँँगा, जब रखूंगा, ता आपको द आपको अपने project का कोई आकन रखना है, तो इस favicon.ico को replace कर दिजेगा, तो आपका icon वहापर image दिखने लएगा, उसके बाद आता है index.html, index.html जो है, यही आपका main file है, जो आपके browser में दीखता है, मैंने अलड़ी बता रखा है, कि जब आपका कोई component load होता है, या unload होता है, index.html पर ही होता है, यही एक single page है, आपके portrait के अंदर, बाकि सारे component होते हैं, इसलिए अंगुलर में बने application को single page application बोला जाता है, क्योंकि इसमें HTML का file के बाकि सारे component होते हैं, तो जो भी component आप dynamic या static load करते हैं, index.html पर ही load होता है, तो यही आपके browser में होता है, देखें, यह selector app component का है, देखें, आप root, यही पर index.html पर ही यह app component जाकर load हो रहा है, तो यह आपके browser पर जाकर दीखेगा, ठीक है, अगर मैं आपको ng serve करता हूं, तब तक आपको दिखा भी दूँगा, ng serve करता हूं, रन होगा, तब मैं दिखाऊंगा कि यही पर app component जो है, यह load होगा, और इसमें, अब app component load होगा, तो इसका यह HTML का file load होगा, तो मैं दिखाऊंगा, जो मैं यहाँ पर लिखाऊंगा, welcome to serve solution नहीं दिखेगा, अगर मैं कुछ change करूंगा, तो ओ दिखने लाएगा, तो तब तक run हो रहा है, तब तक आगे देखते हैं, तो उसके बाद आता है main.ts file देखिए, main.ts file क्या है, कि यहीं से जब भी आपके application को कोई hit करता है, तो first time आपका compiler main.ts file के पास ही आता है, ठीक है, यहीं पर bootstrap module लिखा हुआ है, मतलब कि यहीं से उसको पता चलता है, यह कौन से module को load करना है, आप जब यहाँ पर देख रहे थे, कि component का अंदर लिखा तो module पता करने के लिए compiler को सबसे पहले यहीं आना होगा main.ts file के पास, यहीं पर मिलेगा bootstrap module, कि यह app module में जाओ, तो app module का पातका है, app folder के अंदर app module, ठीक है, तो यहाँ पर आपको app folder के अंदर app module के पास आएगा, तब यहाँ पर उसको component मिल जाएगा, और component को load कर देगा, तो main.ts file का रोल है, ठीक है, उसके बाद आप देखे है style.css file, इसको हम बोलते हैं global.css का file, उसके बाद देखिए नीचे editor config, यह editor config जो है, teamwork के लिए दिया गया है, जब आप team में काम करते हैं, जब किसी company में काम करते हैं, तो एक ही project पर बहुँ सरे developer काम करते हैं, 20 लोग, 25 people, developer जो होते हैं, 15 developers एक साथ काम करते हैं, तो कोई एक किसी page पर काम कर रहा है, कोई किसी page पर काम कर रहा है, कोई अपने page पर अपने तरीके से code कर रहा है, कोई अपने page पर अपने तरीके से code कर रहा है, कोई variable का नाम कुश्य और तरीके से रहा है, कोई function का नाम किसी और त ले रहा है जब उस project को migrate करेंगे बाइंड अप करेंगे हमारा unique product नहीं निकल पाएगा तो इसलिए हम क्या करते है coding standard एक maintain करके चलते हैं कि आप सभी लोग को किसी coding standard को follow करना होगा तो उसके लिए एंगलर ने दिया और इसका access किसी developer के पास नहीं होगा अब इस rule के अगेंच कोई भी developer अपने component पर काम करता है उसके component पर compile time हे रहाने लाएगा वो आगे नहीं बढ़ पाएगा तो उसको इस rule को follow करना ही होगा कोई इसको change नहीं कर पाएगा read only access सब के पास रहेगा वो देख सकता है यह क्या rule है तो यह होता है teamwork करने के लिए उसके बाद आप देखिए कि अगला है आपका git ignore ठीक है जो git ignore फाइल है यह क्या होता है कि इसके अंदर हम उन फाइल फोल्डर का नेम रखते हैं जिससे हमें git के repository से इगनूर करना होता है हम चाहते हैं कि git पर यह फोल्डर न जाए वहां पर upload ना हो तो इसके नेम को हम यह पर रखते हैं जैसे कि डीस्ट सुलडर हो गया जबता तो हम पब्यूडर करते हैं तो तब यह pの ق か होता है ठीक है नोट जो है एक कन्फिग्रेशनल फाइल है एंगुलर 6 से पहले इस फाइल का नाम था एंगुलर-cli.json अगर आप किसी पुराने प्रोडेट पर काम करेंगे एंगुलर 5 पर 4 पर 2 पर तो वहां पर आपको इस फाइल का नेम एंगुलर-cli.json के नेम से मिलेगा ठीक है उसी का नेम रेनेम कर दिया गया थे इंग्रस्टिक्स में गुगल टीम के थूरू ठीक है मतलब एंगुलर-cli.json के दिवारा अब ये फाइल क्या कंटेंड करकर रखता है ये इस पाइल है जितने भी में-में फाइल थीक है सबका रेफेरेंस या किसी का फाइल यूज करेंगे तो उसका पाथ यहां पर स्क्रिप्ट के अंदर रखना होगा आप जिली जेक्विरी को यूज नहीं कर सकते हैं उसको आप इस्टॉल करना पड़ेगा इस्टॉल करेंगे तो उसका फोल्डर नोड़ मॉडुल के अंदर बन जाएगा ठीक है तो फोल्डर का पाथ आपको यहां पर स्क्रिप्ट एक अंदर रखेंगे तब यूज करते हैं तो इसका फोल्डर के निज रखेंगे तो मतलब यह कंटेन करकर रखता है है फाइल के वा ठ्कए उसके वाद आता है दो main file packet.json file ठीक है और एक होता है आपका packet log.json file इन दोनों file के बारे मैं separate video दूँँगा इस video के बाद उसको हम details में देखेंगे कि ये क्या-क्या content करकर रखता है इसमें किसका क्या मतलब है जैसे हाँ पर सारे package और उसका version का name दिया हुआ है उसमें carrot लगा हुआ है till लगा हु सब्सक्राइब करते हैं करो इस पात पर जाकर देखो आप ही चाहिए इसमें को इन्फर्मेशन एर कर सकते हैं ठेक है उसके बाद नीचे तीन फाइल दिया हुआ है टीएस कंफीक, टीएस कंफीक, टीएस कंफीक मतलब असके इसमें आपको कोई भी चैंज नहीं करना होता है ठीक है आप यह त्रीप के यहां पर फॉर्स कर दीजेगा ठीक है तो यह हो गया है कि एमुडर्ट अरांड 13 यह 14 से आने लगा है कि एस्टीक निखा हुआ आने ल ठीक है यह क्या करता है कि आप कोड करेंगे एक छोटी-छोटी चीजों को पॉइंट करेगा आपको आगे नहीं पढ़ने देगा इससे आपको भरी बलेंगे तो तुरंत भी इंसलाइज करो बीना इंसलाइज का आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे तो सीच को पर लोड हो रहा है या ही वेलकम टू साओ सुलूसन दीखेगा देखे लोकल अपने देखा तो लोकल अपर लिखता हूं कुछ है पर अगर आगर आप टैग हाओ अगर यू तो यही जाकर वहां पर दीख रहा होगा हलाकि सब कुछ में आप बता रहा हूं ठीक है दीख रहा है आप चाहें तो इन लाइन एस्टीमल भी लिख सकते हैं यहां पर जाकर ठीक है आप टेंपलेट यवारल हटाएंगे तो इस एस्टीमल फाइल का रिफरेंस पर पर कोमल लागाई तो अब जो इस टीम पर लेखा हुआ तया सब कुछ हट जाएगा और यहां पर इन लाइन लिखा हुआ ही आ जाएगा देखिए ब्राउजर पर चलिए देखिए आगे हैं ठीक है आप यहां पर इसके लोकल सी एसे से लोकल सी एसे में माली आप एच तो आप एचवन में जा दिया बेग्राउंड कुलर ब्लू ठीक है तो इस देखिए इसका बेग्राउंड कुलर ब्लू कर देगा देखिए ब्लू कर दीगा ठीक है अगला चीज कि आप लेकिन इंगलर क्या करता है करता है कि आप in-line css नहीं लिखें लिखेंगे आप इन- देखे गब इसमें जो लिखा हुआ है यह विल्कम टू साव सब्सलूशन वह आपको ब्लू कलर में दिखने लएगा तो यह अगर आपका माली यह लोकल सीसस नहीं है इसको हटा दीजिए लोकल सेस्स मैंने हटा दिया तो आप स्टाइल डोट सीसस पर कोई सीसस लिखते हैं जैसे माली मैंने यहां पर एक्ष्वन दे दिया और यहां पर बैग्राउंड कर देता हूं रेड तो देखिए कि अब यह रिड़ अपने आप अपलाई हो जाएगा जिसका लोकल सीसस नहीं होगा गलोबल अपलाई हो जाएगा अगर आप लोकल सीसस दे देते हैं तो गलो कि आप चाहें तो यह श्टाइल लोट श्टाइल वारस दिया हो इसको भी आप कमेंट करके और यह एक पर इंग लाइन विलिक सकते हैं यह स्टाइल देते हैं दो आप अब मैं यहां पर दे सकता हूं कि एच्वन के लिए लिए इग्राउंड कलर डेस करलर टेक है चलिए में पिंक करेता हूं तब देखिएगा जो इसका लोकल CSS दिया हुआ था ब्लू अब यह पिंक हो चुका होगा देखिए पिंक हो गया तो इन इसके सारे मेटाडेटा है आगे हम इसके बारे बहुत दिपली देखेंगे आप बने रहे एक एक वीडियो को बीना स्कीप यह देखिए दोस्तु के सांद सेयर करें ताकि सबको देखने का मौका मिले और ज्यादा सेयर करें अब बढ़ता है और आपके लिए हम एक अच्छे अच्छे वीडियो बना कर लेकर आते हैं तो इस वीडियो को जयादा जयादा लाइक करिए सब्सक्राइब करिए चैनल को और लोगों में सेयर करें ता कि सब को देखने को मिले जिसे कि हमारा मनुबल और भी बढ़ता है और हम नए नए वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए तो चली मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपी के साथ तब तर के लिए थैंक्यू सो मच